नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में एक मई से नहीं लगेगा 18 प्लस को वैक्सीन। झारखंड में 18 से 44 वर्ष के आयु के नागरिकों में टीकाकरण को लेकर काफ़ी उत्साह देखा जा रहा है। इस आयु वर्ग के लोग खासकर युवा लगातार कोविड पोर्टल पर अपना रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं। राज्य सरकार ने भी इसकी तैयारी पूरी कर ली है, लेकिन एक मई से इनका टीकाकरण शुरू होने पर अभी संशय बरकरार है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि 18 से 44 वर्ष के नागरिकों के मुफ्त टीकाकरण की तैयारी पूरी कर ली गई है। वैक्सीन उपलब्ध होने पर इस आयु के लोगों का टीकाकरण शुरू हो जाएगा। तीन मई तक मौसम खराब। राज्य के आसपास साइक्लोनिक सर्कुलेशन का निर्माण हो रहा है, इससे कई जिलों में बारिश हो सकती है। मौसम केंद्र के अनुसार दो मई तक इसका असर रह सकता है और तीन मई से मौसम शुष्क रहेगा। बुधवार को मौसम शुष्क रहने के कारण राजधानी का अधिकतम तापमान उनचालीस पॉइंट पाँच डिग्री सेल्सियस के करीब पहुंच गया। प्राइवेट स्कूल अवैध वसूली कर रहे हैं एसोसिएशन। झारखंड पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष अजय राय ने कहा कि एक ओर पूरा देश कोरोना से लड़ाई लड़ रहा है, लोग अपने परिवार को बचाने को लेकर जद्दोजहद कर रहे हैं, वहीं राज्य के प्राइवेट स्कूल राज्य सरकार के आदेश को धत्ता बताकर अवैध फीस वसूली कर रहे हैं। उन्होंने इस संबंध में एक पत्र राष्ट्रीय बाल संरक्षण आयोग को भेजा है और दोषी स्कूलों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई करने की मांग की है। रेमडेसिविर की कालाबाजारी को लेकर एक गिरफ्तार। रेमडेसिविर के कालाबाजारी मामले में राजीव सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि उसके सहयोगी राकेश कुमार को हिरासत में लेकर पूछताछ जारी है। इधर इस संबंध में औषधि नियंत्रक के बयान पर कोतवाली थाना में विभिन्न धाराओं के तहत गुरुवार को प्राथमिकी दर्ज की गई है। बता दें, रेमडेसिविर के ब्लैक मार्केटिंग मामले में एक न्यूज चैनल ने स्ट्रिक किया था। पाँच रेमडेसिविर एक लाख दस हजार में ब्लैक में राजीव सिंह ने खरीदा गया था। झारखंड पुलिस में छह सौ बासठ पुलिसकर्मी संक्रमित। झारखंड में कोरोना का संक्रमण लगातार भयावह होता जा रहा है। पुलिस मुख्यालय से गुरुवार को मिले आंकड़े के अनुसार झारखंड पुलिस में कोरोना से वर्तमान में छह सौ बासठ पुलिसकर्मी संक्रमित हैं। रांची जिला बल में एक डीएसपी और तीन इंस्पेक्टर कोरोना से संक्रमित हैं। राज्य में एकमात्र धनबाद जिला में कोई भी पुलिसकर्मी संक्रमित नहीं है। बता दें, पुलिसकर्मियों के बीच सर्वाधिक संक्रमण स्पेशल ब्रांच और खूंटी जिला में ज्यादा है। फ्लैग मार्च के बाद रांची के सड़कों पर सन्नाटा। रांची जिला प्रशासन की ओर से स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह दो के तहत गुरुवार को अल्बर्ट एक्का चौक से विभिन्न जगहों पर फ्लैग मार्च निकाला गया। प्रशासन की ओर से लोगों से अपील की गई कि कोई जरूरी काम हो तभी रोड पर निकले, नहीं तो प्रशासन की ओर से कार्रवाई की जाएगी। रांची जिले में चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। सरकार से जारी दिशा निर्देश का पूरी तरह पालन हो सके, इसके लिए पर्याप्त संख्या में जवानों को प्रतिनियुक्ति भी कर दी गई है।
मुंबई से हटिया पहुंची स्पेशल ट्रेन से उतरे 442 श्रमिक, तिरपन पॉजिटिव। मुंबई से हटिया गुरुवार को पहुंची स्पेशल ट्रेन से 1500 यात्री चले थे, जिसमें हटिया रेलवे स्टेशन पर 442 यात्री उतरे। इनकी कोरोना जांच कराई गई। इनमें से तिरपन यात्री कोरोना पॉजिटिव निकले हैं। जो यात्री कोरोना पॉजिटिव निकले हैं उनको खेलगांव स्थित क्वारंटीन सेंटर में भेज दिया गया है। झारखंड सीएम हेमंत सोरेन को लगा कोरोना वायरस का टीका। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने गुरुवार को कोरोना वायरस का टीका लगवाया है। इस दौरान उन्होंने कहा कि राज्य सरकार लोगों के साथ हर वक्त खड़ी है। कोविड नाइन्टीन का टीका सुरक्षित और असरदार है। उन्होंने टीका को लेकर भ्रांतियां, डर और अफवाहों पर ध्यान नहीं देने की अपील की है। कोरोना टीका लेने के बाद सीएम श्री सोरेन ने सभी राज्यवासियों से टीकाकरण कार्यक्रम में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने की अपील की है। झारखंड हाई कोर्ट ने दवाओं की कालाबाजारी पर मांगी रिपोर्ट। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने राज्य में कोरोना संक्रमित मरीजों को दी जाने वाली जरूरी दवाओं की कालाबाजारी पर सरकार से रिपोर्ट मांगी है। अदालत ने रांची में रेमडेसिविर, ऑक्सीजन और अन्य महत्वपूर्ण जीवन रक्षक दवाइयों की हो रही कालाबाजारी पर एसएसपी को रिपोर्ट सौंपने को कहा है। साथ ही जरूरी दवाओं की कालाबाजारी न हो, इसकी मॉनिटरिंग सीआईडी से कराने का निर्देश दिया है। झारखंड में उनसठ सौ इकसठ नए केस मिले हैं, जो बोकारो से 320, चतरा अड़सठ, देवघर दो सौ इक्यावन, धनबाद एक सौ उनतीस, दुमका साठ, पूर्वी सिंहभूम आठ सौ नब्बे, गढ़वा एक सौ चालीस, गिरिडीह एक सौ बासठ, गोड्डा अंठानवे, गुमला एक सौ पचास, हजारीबाग चार सौ तेरह, जामताड़ा तिरानवे, खूंटी एक सौ निन्यानवे, कोडरमा एक सौ तिहत्तर, लातेहार एक सौ सड़सठ, लोहरदगा एक सौ तीस, पाकुड़ दो, पलामू एक सौ बानवे, रामगढ़ दो सौ बाईस, रांची पंद्रह सौ उनचालीस, साहिबगंज तैंतालीस, सरायकेला एक सौ चौवालीस, सिमडेगा एक सौ उनतीस, पश्चिमी सिंहभूम दो सौ सैंतालीस मरीज मिले हैं। झारखंड में एक सौ पैंतालीस मरीज की मौत हुई है, जिसमें रांची से उनसठ, रामगढ़ से तेरह, पूर्वी सिंहभूम बारह, धनबाद ग्यारह, हजारीबाग आठ, बोकारो खूंटी सात सात, कोडरमा में पाँच, सरायकेला पश्चिमी सिंहभूम में चार चार, गिरिडीह व गोड्डा में तीन तीन, पलामू और साहिबगंज में दो दो, लातेहार, लोहरदगा, गुमला, जामताड़ा, देवघर में एक एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पच्चीस सौ चालीस है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या पचपन हज़ार आठ सौ सतहत्तर है। भारत में तीन लाख छियासी हज़ार छः सौ चौवन नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख आठ हज़ार तीन सौ तेरह है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस लाख चौंसठ हज़ार आठ सौ पच्चीस है। भारत में दो लाख इक्यानवे हज़ार चार सौ चौरासी मरीज स्वस्थ हुए हैं। झारखंड में सैंतालीस सौ पचपन मरीज स्वस्थ हुए हैं।